हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet ug 2024 स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है गाइस। MBBS और बीडीएस स्टूडेंट्स को होगा अब बड़ा फ़ायदा। तो neet ug 2024 के एडमिशन रूल्स गाइस चेंज हो चुके हैं, काउंसलिंग का नियम भी आपका चेंज हो चुका है। तो किस तरीके से क्या-क्या चेंज हुआ है, किस क्या काउंसलिंग के अंदर क्या चेंज हुआ है, एडमिशन के अंदर आपको क्या स्टेप्स जो है फॉलो करने हैं, क्या-क्या चेंज हुए हैं, वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। और आगे चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे का जो भी प्रोसेस होगा neet ug काउंसलिंग का, रिजल्ट का, कट ऑफ का, ऑल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन हर स्टेट की आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाएगी। इसलिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब गाइस हम बात करते हैं कि neet ug के थ्रू जो स्टूडेंट्स MBBS और बीडीएस में एडमिशन लेते हैं उनके क्या-क्या नियम्स जो है वो चेंज हो गए, क्या स्टूडेंट्स को बड़ा फ़ायदा हो रहा है। तो देखिए, तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं जो काउंसलिंग के अंदर बड़े चेंजेज हुए हैं। जैसे round 1 की काउंसलिंग में स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करते हैं, उनको कॉलेज वगैरह जो अलॉट हो जाता है। तो राउंड 2 की काउंसलिंग में क्या कुछ चेंज किया गया है, मॉपअप राउंड में क्या चेंज किया गया है, और stray vacancy राउंड में क्या या नए चेंजेज जो हुए हैं और किस तरीके से स्टूडेंट्स को बेनिफिट मिलेगा। तो देखिए, तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जब आपकी काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होती है तो 4 राउंड्स में आपका काउंसलिंग होता है, round 1, round 2, mop up और stray vacancy राउंड। ठीक है, थर्ड राउंड होता है आपका मॉपअप राउंड और फोर्थ राउंड होता है आपका stray vacancy राउंड। तो जो चौथा राउंड होता है stray vacancy राउंड का होता है, लेकिन उससे पहले एनसीसी ने काउंसलिंग के नियमों में अब परिवर्तन कर दिया है। अब स्टूडेंट तीसरे राउंड की काउंसलिंग तक सीटों को अपग्रेड कर सकेंगे। पहले क्या होता था, ओनली सेकेंड राउंड तक अपग्रेड कर सकते थे, अब तीसरे राउंड तक अपग्रेड कर सकेंगे। आपको बता दें कि इससे पहले सीटों को अपग्रेड करने का ऑप्शन दूसरे राउंड तक दिया जाता था। नए नियम के मुताबिक अगर किसी स्टूडेंट को राउंड 2 में किसी भी कॉलेज में सीट अलॉट की जाती है तो वह सीट अपग्रेडेशन का ऑप्शन चुन सकता है और राउंड 3 भी ज्वाइन कर सकता है। इससे पहले स्टूडेंट को सिर्फ राउंड 2 तक ही सीट अपग्रेड करने का विकल्प दिया जाता था, जिससे उन्हें मजबूरी में कॉलेज में एडमिशन लेना होता था, क्योंकि उनके पास अगली काउंसलिंग में जाने का विकल्प ख़त्म हो जाता था। हालांकि तीसरे राउंड के बाद भी एडमिशन नहीं लेता है तो उसकी फ़ीस वापस नहीं होगी। किसी भी स्टूडेंट को ऑल इंडिया कोटे की 15% सीटों पर एडमिशन के लिए केंद्रीय विश्वविद्यालय के लिए दस हज़ार रुपये और डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए 2 लाख रुपए नॉन रिफंडेबल फीस देनी होगी।
तो गैस ये आपके रूल्स चेंज हुए हैं MBBS और बीडी में, बीडीएस में और और भी कुछ रूल्स चेंज हुए हैं एडमिशन के। जैसे मान लिया जाए इंडिया में आपका एडमिशन नहीं होता है, तो ठीक है, तो neet ug के थ्रू आप फॉरेन में एडमिशन ले सकते हैं। जैसे आपके और जो अब्रॉड में स्टूडेंट्स करने जाते हैं, फिलीपींस हो गया, नेपाल हो गया, ठीक है। जैसे फिलीपींस का मैं एक कोई भी एक अब्रॉड का एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे फिलीपींस हो गया। तो जब आप पहले क्या होता था, फिलीपींस में भी एक अलग से एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाता था, ठीक है। और जब MBBS उनकी कंप्लीट हो जाती थी तो जब वो वापस इंडिया में आते थे तो इंडिया में भी एक एंट्रेंस रखा गया कि अगर स्टूडेंट्स बाहर अब्रॉड से यूजी करके आए हैं, MBBS करके आए हैं, तो उनको यहाँ पर इंडिया में इंटर्नशिप के लिए या फिर इंडिया में जॉब के लिए, जॉब उनको करनी है तो उनको एक एग्ज़ाम रखा गया था, वो उनको क्लियर करना होगा, तभी उनकी MBBS वैलिड मानी जाएगी फॉर इंडिया, अदरवाइज़ नहीं मानी जाएगी। तो अब वो रूल भी आपका चेंज कर दिया गया है, ऐसा अब कोई भी टेस्ट नहीं होगा। ये फिलीपींस ने जो है इंडिया के साथ समझौता किया है, इस टाइप का नियम आपका बना है, ठीक है। तो और जो आपका neet ug 2024 पेपर को लेकर भी कुछ आपका चल रहा था, तो supreme court ने साफ मना कर दिया है ऑल इंडिया कोटा एग्जाम के अंदर जो ये neet ug का एग्ज़ाम है उसके ऊपर स्टे नहीं लगाया जा सकता, ठीक है। ये आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन थी। फिर भी आपको कोई डाउट होता है किसी भी चीज़ को लेकर तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको अपनी स्टेट की कट ऑफ जाननी है तो आप अपने स्टेट का नाम नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।